परमेश्वर की धन्यवाद। अ, आज फिर से परमेश्वर के सन्निधि में एक अच्छा सा मौका मिला परमेश्वर की धन्यवाद करने के लिए, परमेश्वर की कृपा, आराधना और परमेश्वर के सहवास में आगे आने के लिए परमेश्वर एक अच्छा अवसर दिया, इसलिए मैं परमेश्वर को धन्यवाद करता हूँ। पिछले दिनों में हम लोग कलीसिया के बारे में, कलीसिया के विषयों के बारे में हम लोग पढ़ाई कर रहे थे, उसी विषय के ही आज कंटिन्यू मैं करना चाहता हूँ। हम सीख के आ रहे थे कलीसिया के सदस्यों के नामीकरण के बारे में। पहला नामीकरण था विश्वासियाँ, दूसरी थी चेले, तीसरी थी भक्त। आज चौथी वाले देखेंगे प्रेरितों का किताब दसवीं अध्याय उसका तेईसवां वचन, एक्ट्स चैप्टर 10 वर्स 23। देखा ना, उधर लिखा गया अनुभव, अनुभव में देखेंगे भाइयां, ब्रदर्स, वो है कलीसिया के सदस्य को देने वाले नाम, चौथी नाम ब्रदर्स। तो ब्रदर्स बोलने से खाली पुल्लिंग ही दिखाई देता है, स्त्रीलिंग दिखाई नहीं देता है, है ना। ब्रदर मतलब, ब्रदर्स मतलब पुल्लिंग ही दिखाई देता है, स्त्रीलिंग दिखाई नहीं देता है। मगर एक चीज है, अगर पुल्लिंग ब्रदर है, ब्रदर के अंदर ही सिस्टर भी है। आदम को परमेश्वर सृष्टि करते वक्त सृष्टि से पहले ही आदम के अंदर कौन था? हव्वा मौजूद थी, मगर वो रहस्य थी, वो रिवील्ड नहीं हुई थी। तो परमेश्वर उसके उपयुक्त समय में परमेश्वर हव्वा को क्या किया? रिवील करके रख दिए। इसीलिए कलीसिया को क्या कहा जाता है? स्त्रीलिंग के हिसाब से कहा गया है, स्त्री, कन्या। हेलो, इसलिए यहाँ पे बताया गया, अ, वचन में देख सकते हैं, प्रेरितों का किताब दसवीं अध्याय तीस, तेईसवां वचन में कलीसिया के मेंबर्स को क्या बोल के बुलाया जाता है? ब्रदर्स। ब्रदर्स मतलब भाइयां। भाइयां का मतलब क्या है? एक परिवार का अंशी, नहीं तो एक परिवार में रुकने वाला, नहीं तो एक परिवार के सदस्य, एक परिवार में मिला मिलके रहने वाला व्यक्ति, नहीं तो एक रोटी का सौभाग्य, एक कलीसिया की सौभाग्य, एक आत्मा की पाने वाले, एक ही, एक ही रीति से उद्धारी पाने वाले, एक ही परमेश्वर को आराधना करने वाले, एक ही, एक ही हिस्सा में जीवन को काटने वाले, एक ही रीति से पवित्रता को बनाए रखने वाले, एक ही वचन को ध्यान करने वाले। इसीलिए उनको क्या कहा गया? भाइयों, ब्रदर्स। तो प्रेरितों का किताब दसवीं अध्याय उसकी तेईसवां वचन में देख सकते हैं, प्रेरितों के पुस्तक में देख सकते हैं, भाइयों के बारे में बहुत अच्छी तरीके से कलीसिया के सदस्यों का नामीकरण के हिसाब से दिया गया है। तो अभी जो हम वचन पढ़े हैं दस का तेईसवां वचन, यहाँ पे देख सकते हैं परमेश्वर के दास के पौलुस को परमेश्वर के आत्मा, नहीं तो परमेश्वर के आत्मा उनको चे-, चेतावनी देकर कहाँ भेज रहे हैं? अन्य जातियों के निकट सुसमाचार बोलने के लिए परमेश्वर उसको उत्तेजन देके, प्रोत्साहन देके तैयार करके रखते, रखते वक्त उसने क्या किया? कलीसिया के कुछ भाइयों को भी साथ लेके गया।
हेलो, सेवकाई अकेले नहीं करना चाहिए, हमारे कलीसिया के सदस्यों के साथ ही करना चाहिए, भाइयों को भी साथ लेना चाहिए। ये इंडिविजुअल प्रोग्राम नहीं है। इंडिविजुअल की महिमा बड़प्पन नहीं है, कलीसिया होना चाहिए, मिला मिलकर लेना जरूरी है। तो यहाँ पे दसवीं अध्याय तेईसवां वचन में पतरस क्यों भाइयों को साथ ले गया जानते हो? क्योंकि पतरस किसके निकट जा रहा था? कोर्नेली के निकट जा रहा था। वो कौन था? वो एक विजाति था, अन्य यहूदी नहीं। तो प्रेरितों का किताब नवी अध्याय तक अगर हम लोग देखते हैं, जातियों के निकट सुसमाचार पहुंचा हुआ है कि हिस्सा दिखाई नहीं देता है। यहूदियों की एक सोच मसीह केवल क्या है, स्वजाति बने हुए के लिए उद्धारी है बोलकर सोचे। उस दर्शन को से बोलकर तुड़वाने की कोशिश की है, इस्राएलियों के लिए नहीं, लोगों के लिए आया हूं। इसीलिए कोर्नेली जो कि एक दान धर्म करता था, सबके लिए भला करता था, प्रार्थना करता था, सब कुछ करता था, मगर वो व्यक्ति अपने जीवन में उधारी नहीं पाया, वो व्यक्ति बपतिस्मा नहीं पाया, वो व्यक्ति कलीसिया के साथ मेंबरशिप नहीं पाया, नहीं तो कलीसिया के साथ योग्यता नहीं था, वो भक्त बना नहीं, वो भाईचारा में नहीं आया। इसीलिए परमेश्वर क्या किए, उसके निकट एक दूत को भेजकर बोले, प-, आ, पतरस का एड्रेस देके बोले, ये pastor जी को बुलाओ और उद्धारी का, उद्धारी का जो रास्ता है, उद्धारी के लिए जो जो जरूरत है वो सब किस्सा है करके तुम अपना जीवन को क्या करो, भाईचारा में लेके आओ। दान धर्म दर करना जरूर, अ, म-, क-, करने से परमेश्वर पसंद करते हैं, वो अच्छी बात है, मगर उससे भी अच्छा ब-, श्रेष्ठ चीज क्या है, उद्धारी पाके परमेश्वर के लिए कुछ करना। बिना उद्धारी पाए हुए जो कुछ करने से भी परमेश्वर देखेंगे, मगर उस खातिरदारी नहीं रहेगी। मगर उद्धारी पाया हुआ एक व्यक्ति को ज्यादा खातिरदारी मिल सकता है, भाईचारा में आता है तो उसको ज्यादा खातिरदारी मिलता है। इसीलिए कलीसिया की जो चौथी नामीकरण दिया गया वो क्या है, भाई, भाईचारा, एक परिवार का सदस्य बनना। परिवार विविध वंश के लोग हैं, मगर कलीसिया में योग्यदान उद्धारी पाने के बाद हम सब एक पापा के बेटे हैं, एक पापा के भाई बहन हैं, एक परिवार के सदस्य हैं। भाईचारा हमारे अंदर रहना चाहिए। आज भी बहुत सारे को ये चीजों में एक कंफ्यूजन है। हेलो, Praise the Lord. आज भी लोगों को एक कंफ्यूजन है, शादी का रिश्ता जब लाएँगे तब किसको ढूंढेंगे? विश्वासी को कम, पारिवारिक गोत्रों, हमारे ट्राइब के, खुद के फैमिली लाइन के लोगों को ही देखेंगे। ऐसा ट्रेंड चल रहा है, वो बिब्लिकल नहीं है। अरे तू जब हमें परमेश्वर कलीसिया में योगदान दे दिया तो कलीसिया के ही किसी को, कलीसिया के किसी को मतलब जो कि आत्मिक रीति से आत्मिक fellowship में है, उन्हीं को हमें शादी करना जरूरी है। विजातियों को जाकर जा, शादी करके सर के ऊपर दर्द लेके के आने की बस क्या करते हैं, प, प, माफ करना, पतरस क्या करते हैं, अपने साथ छह भाइयों को भी साथ ले गया। क्यों? क्योंकि कलीसिया में कॉन्फ्लिक्ट थी, कलीसिया में समस्या आने वाली थी। क्यों? स्वजातियों में से अन्य जातियों के निकट जाकर पादरी साहब क्या किए, सुसमाचार बोले। हेलो, हम, हम कलीसिया के अंदर मनुष्यों के बात नहीं सुनना चाहिए, मनुष्यों का बात नहीं हमें आगे चलानी चाहिए। परमेश्वर की आत्मा जो बोलती है, परमेश्वर जो बोलते हैं उसी चीज को हमें करना चाहिए। इसलिए पर, परमेश्वर पतरस से जो बात किया वो कलीसिया के लोगों को मालूम ही नहीं था, इसीलिए वो कलीसिया के अंदर एक समस्या लाने वाली थी। इसीलिए पतरस ने क्या किया, समस्या के हल के लिए कलीसिया के ही कितने भाइयों को लेकर कहा गया, के निकट गया और उसको भी क्या किया, संगति में मिलाने के लिए सुसमाचार बोलकर, बपतिस्मा देकर, पवित्र आत्मा के अभिषेक से पूर्ण होकर वो किए, भाईचारा में आ गए, कलीसिया में आ गए, एक वचन, एक परमेश्वर, एक आत्मा, एक स्वर्ग, एक भाग्य, सौभाग्यता में वो भी क्या आगे शामिल हो गए। इसीलिए कलीसिया के अंदर बहुत सारे कॉन्फ्लिक्ट हटने के लिए भाइयों को भी कलीसिया कारण क्या है, भाइयों का इन्वॉल्वमेंट नहीं, भाइयों को इन्वॉल्वमेंट किया नहीं जाता, कलीसिया के सदस्यों को इन्वॉल्वमेंट किया नहीं जाता। इन्वॉल्व करते हैं तो बहुत सारे समस्याएँ क्या हो सकती है, हल हो सकती है। इसीलिए पतरस एक आत्मिक व्यक्ति था, परमेश्वर से चलता हुआ चला हुआ एक व्यक्ति। कलीसिया के अंदर भिन्नता ना लाते हुए उसने क्या किया, साथ उसी के साथ सेवकाई के लिए किनको लेके गया, कितने भाइयों को भी लेके गया। इसलिए हमें मालूम करने वाले भाईचारा मतलब सब कुछ में एकत्रता होनी चाहिए, सेवकाई में भी, प्रार्थना में भी, सुसमाचार में भी, वाक्य घोषणा में भी, आत्माओं की उद्धारी में भी, प्रोसिक्यूशन में भी, सताव में भी, समस्याओं में भी, सब कुछ में हमें मिलजुल कर रहना जरूरी है। वो है भाईचारा।
इसलिए कहा कलीसियों के सदस्य की नामीकरण किया गया है भाईगण, भाइयां, fellowship ऑफ ब्रदर्स, भाइयों का मिलन। इसलिए बाइबल कहता है भाइयों मिलकर रहना कितना मनोहर है। कलीसिया के अंदर क्या करना चाहिए? मिलकर रहना चाहिए, seperation नहीं। इसलिए पतरस को एक बार पौलुस क्या करते हैं? गाली दे रहे हैं। क्यों? क्या ऐसा हुआ कि रोम के कलीसिया की church, नहीं तो यरूशलेम की जो church के सदस्य लोग थे, वो लोग एक प्रो, एक, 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 एक फीस्ट में, आई थिंक एक मैरिज फंक्शन होगा, नहीं तो कुछ भी खाने का एक फंक्शन में क्या हुआ जानते हैं ना, पतरस विजाती लोगों के साथ मिलकर बात कर रहा था, खाना खा रहा था। तुरंत क्या हुआ जानता ना, यरूशलेम के कलीसिया के मुखियागण आ गए, नहीं तो एल्डर्स आ गए, भाइयां आ गए। भाइयां आते ही इसने क्या किया जानते ना, विजाती भाइयों से निकलकर किन के पास आ गया? हाँ, स्वजातियों के निकट आ गया। पौलुस को देख कर उसको क्या किया? गाली दिए। क्यों? पतरस क्या कर रहा था? भिन्नता दिखा रहा था। हेलो, भाइयों का मिलन कलीसिया में जरूरी है। भिन्नता परमेश्वर से नहीं आती, भिन्नता परमेश्वर चाहते ही नहीं है। बा-, बा-, इसलिए बाइबल कहता है भजन संहिता, भाइयों मिलकर रहना कितना अच्छा, कितना मनोहर। वो किस तरीके से है? अहरोन के ऊपर गिरा हुआ अभिषेक के तेल के तल, त, त, तेल के हिसाब से है। अरे सर के ऊपर तेल गिरता है, थोड़ा गिरने से खाली सर ही क्या होगा? तेल से भरी हो, तेल से गीली होगी। मगर ज्यादा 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 तेल गिरने से क्या होगा? वो शरीर के ऊपर से लेकर कहां तक आएगा? पांव तक आ सकता है। वही है परमेश्वर की अभिषेक, परमेश्वर की सन्नि-, संगति में जो मिलाव सबके ऊपर एक रीति में। इसलिए ना प्रेरितों का किताब दूसरी अध्याय में देख सकते हैं, सबके ऊपर पवित्र आत्मा की शक्ति क्या की उतर आई, सब एक साथ। हेलो, सब एक साथ अन्य भाषा पाकर परमेश्वर को क्या किए? आराधना किए। क्यों? प्रेरितों का किताब दूसरी अध्याय का वो हिस्सा आजकल कलीसिया के अंदर क्यों ऐसा नहीं होता? सब एक साथ क्यों अन्य भाषा बोल नहीं पा रहे? क्योंकि उनके अंदर भिन्नता की आत्मा है।
विश्वास में भिन्नता, परमेश्वर के वचन समझ, समझने में भिन्नता, आत्मिकता में भिन्नता, सब कुछ में भिन्नता दिखाते वक्त पवित्र आत्मा को भी वो लोग भिन्नता, परमेश्वर के वचन को भी भिन्नता, सब कुछ की भिन्नता अनुभव कर रहे हैं। पर इसीलिए परमेश्वर कहने के मतलब भिन्नता नहीं, मिलाव, यूनिटी, यूनिटी, मिलाव, भाईचारा। इसीलिए भाईगण, कलीसिया के हंड्रेड परसेंट समस्याओं को हल करने की एक ही चीज है, भाइयों को इन्वॉल्व करो, भाइयों को मिला मिलकर मिलजुल कर लेने की लेने की कोशिश करो, ऑटोमेटिक समस्याएँ कलीसिया से निकल जाएगी। वही किया ना प्रेरितों का किताब सातवीं अध्याय में कलीसिया के अंदर क्या हुआ, विधवाओं को क्या किया, खाना वाना देने की हिस्सों में क्या होगी, एक कंप्लेन आया। कंप्लेन आते हुए तुरंत कलीसिया क्या की, मिलकर एक डिसीजन लिया, सात लोगों को चुना, वो भी कलीसिया की डिक्लेरेशन के हिसाब से। कलीसिया के साथ सोच समझकर बात करने के बाद वो लोग क्या किए, आत्मिक तौर पर बढ़ोतरी पाने वाले लोगों को मिलकर, भाइयों को निकालकर वो लोग क्या किए, सेवकाई में भी और क-, कलीसिया की क्या कहे चीजों, काम, काम कर, काम काजों के लिए भी उनको क्या कर दिया, स्प्लिट आउट करके रख दिया। उसके द्वारा क्या हुआ, कलीसिया के अंदर, अंदर की जो समस्या थी वो हल हो गई। प्रॉब्लम्स क्यों आती है, समस्याएँ कलीसिया के अंदर क्यों आती है? क्योंकि हम लोग मौका देते हैं कल-, कलीसिया के अंदर समस्या लाने के लिए। हेलो, फॉर एग्जाम्पल कलीसिया के अंदर अगर ऑर्गेनाइजेशन स्पिरिट आ गया तो क्या होगा? नहीं तो कलीसिया एक ऑर्गेनाइजेशन के हिसाब से रजिस्टर्ड करा दिया गया तो क्या होगा? बायलॉ आएगी, रूल्स एंड रेगुलेशंस आएगा, इलेक्शंस आएगा, ये सब हिस्साएँ आएँगी। और ये आने पर आत्मिक चीजों से गुरुत्व ज्यादा किस चीज में? शारीरिक चीजों में गुरुत्व। हेलो, कलीसिया ही खुद को क्या कर रहा है, अवसर दिला रहा है। इसीलिए नेक्स्ट टाइम इलेक्शन जब आएगा, मैं प्रेसिडेंट बनूँगा, मैं सेक्रेटरी बनूँगा, मैं ट्रेजरर बनूँगा। मारपीट। अरे जो कल-, जो कलीसिया दान, कलीसिया अभी किस चीज में फंस गई है? इलेक्शन की हिस्साओं में फंस गई है। हम लोग अपॉर्चुनिटी खोल रहे हैं।
हाँ, हमारे गवर्नमेंट सिस्टम के हिसाब से हाँ चाहिए, चाहिए ऑर्गेनाइजेशन। इसका मतलब ये नहीं है कि दूसरों के अंदर पदवी का पागलपन चढ़ जाए, ऐसा नहीं होना चाहिए। हाँ या ना? चेलों में से एक यूदा वो यीशु मसीह के पीछे अनुगमन क्यों किया? बोले नहीं, उसके पदवी चाहिए थी, उसको पैसे चाहिए थी। सोच विचार था यीशु मसीह के साथ चलूँगा तो कुछ ना कुछ मिलेगा, सोचा उस मकसद से आया। तो परमेश्वर उसको क्या किए? पदवी दिए। उसको क्या किए? परमेश्वर का फाइनेंस मैनेजर बना दिए। जी वो कहते हैं तुम्हारे बीच में एक है कौन? वो चोर है। क्यों? अ, अ, इस्करियोत यूदा को चोर बोलते हैं, शैतान बोलते हैं। क्यों बोले नहीं? क्योंकि वो भाईचारे के अंदर रुककर ही वो क्या सबका वाट लगा रहा था। नहीं तो परमेश्वर रजिस्टर फंडिंग सिस्टम से वो क्या करता, चोरी करता था। बोलते नहीं थे, इसलिए बोलने वाले कलीसिया तो वो पागलपन हिस्सा वा-, रहने वालों को अथॉरिटी दे देना चाहिए, उसी अथॉरिटी उसको मार देगा। फांसी पे लटक गया। इसलिए पतरस ने क्या किया, ऐसा कॉन्फ्लिक्ट नहीं, भाइयों को भी साथ ले गया, कलीसिया के गया ताकि टूट जा सका। उसकी ग्यारहवीं प्रेरितों का किताब ग्यारहवीं ग्यारह के बारह। हम्म, हो सकता है आत्मा बोलने पर जो हम करेंगे वो एड्रेस नहीं कर पाए।
गवर्नमेंट की पवित्र आत्मा की। हालेलुया। पतरस कलीसिया के मुखिया होने पर भी पवित्र आत्मा की आवाज नियंत्रण बोलने का मतलब अगर हम भाईचारे हैं, परमेश्वर के कलीसिया में भाई बनकर जी रहे हैं, भाईचारा का हिसाब हमारे अंदर है, पवित्र आत्मा की सुन। हो सकता है एक कलीसिया पूरा तेरी विरुद्ध हो सकती है, मगर पवित्र आत्मा का तो सुन रहा है तो पवित्र आत्मा की हिस्सा है, परमेश्वर तेरे जीवन से क्या करेगा? पूर्णता करेगा। वो परमेश्वर का मकसद पूरा करने वाला व्यक्ति बनेगा। इसलिए आज के जमाने में हमें पवित्र आत्मा याद दिलाने वाली एक ही चीज है, हमें भाईचारा बनाया क्यों? ताकि हम पवित्र आत्मा की सुने। आज लोगों को पवित्र आत्मा की सुनने की टाइम नहीं, बहुत पसंद है तो एक काम कर सो, कलीसिया के एक बुजुर्ग है, उनके घर में जाके बैठो, सुनना क्या है पता चल जाएगा। वो तुम्हें बोलने नहीं देंगे, वो बोलते ही रहेंगे, उनकी मुंह की पानी सूखेगी भी नहीं, बोलते रहेंगे तो बोलते रहेंगे। कितने लोग ऐसे बुजुर्ग लोगों के निकट जाके सुनेंगे? Praise Lord. कितने लोग? बहुत कम। मनुष्य का ही ऐसा ही ऐसा हिस्सा है पवित्र आत्मा की सोचो। पवित्र आत्मा जब हमसे बात तो मनुष्यों की कोई बातचीत हमें याद नहीं आएगी, हमें समझावता नहीं देगी सुनने समझने की। इसलिए भाईचारा में पवित्र आत्मा ही क्या करना चाहिए? हमसे बात करना जरूरी है। इसलिए बाइबल में देख सकते हैं भाईचारा के बारे में भाई सकते हैं शारीरिक तौर पर रहने वाली भाइयां, नहीं तो ब्लड रिलेशन से रुकने वाली भाइयां। उसका उदाहरण मत्ती लिखी है, उसकी दूसरी वचन। पहला अध्याय उसकी दूसरी, लूका लिखित सुसमाचार तीसरी।
अध्याय आठवां वचन। देखो काइन 42 के 3, जेनेसिस चैप्टर 42 वर्स 3, योसेफ और उसके भाई। देखे ना, योसेफ और उसके भाई। फिर मत्ती लिखित सुसमाचार 10 का 2, के हैं वो है एक हिस्सा जो पारिवारिक हिसाब से रहने वाले भाई। दूसरी वाली देख सकते हैं नियरेस्ट कजिन्स और नियरेस्ट रिलेशन, जो भाई यहाँ हमारे नियरेस्ट हैं, नहीं तो अपने परिवार के ही हैं मगर थोड़े दूर के। प्रेरितों का किताब, ए, सॉरी, जेनेसिस चैप्टर 3 13 वर्स 8, उत्पत्ति का किताब 13 का 8। अब्राहम और लोत कजिन्स है, क्या थे? कजिन्स, भाई थे, माना अब्राहम का पापा और लोत का पापा ब्रदर्स थे, तो वो कजिन्स। फिर मत्ती लिखित सुसमाचार 12 का 46, यीशु मसीह और उसके ब्रदर्स, बपतिस्मा बोलो, यीशु और अपने भाइयों, ये लोग क्या करीबी रिश्तेदार, ये हिस्सा में भाईचारा दिखाई सकता है। अब यूहन्ना का सुसमाचार 7 का 3 में देख सकते हैं, यीशु मसीह के जो खुद के भाई लोग क्या बोल रहे हैं, 7 का 3, उसके भाई लोग बोल रहे हैं, किसके? यीशु मसीह के भाई, नियरेस्ट कजन्स, ब्रदर्स, उसको क्या सलाह दे रहे हैं? तू जो यहाँ पे कर रहा है, जो चंगाई यहाँ पे दे रहा है, जो अद्भुत कार्य यहाँ पे कर रही है, यहाँ पे मत कर, कहाँ पे जाके कर? यरूशलेम में जाके कर, यहूदिया में जाके कर। क्यों? ताकि तू फेमस बन सके। हेलो, यीशु मसीह फेमस बनने के लिए सेवकाई शुरू किए क्या?
यीशु मसीह से फेमस होने की जरूरत नहीं, वो फेमस है पहले से ही, मगर वो उसको छोड़कर एक साधारण मनुष्य के हिस्से के हिसाब से उतर क्यों? ताकि हमें फेमस कर सके परमेश्वर के राज्य में, परमेश्वर के सन्निधि में, परमेश्वर के सहवास में, परमेश्वर की संगति में वाली रिश्ते। मगर ये चीज यीशु मसीह के भाईगण, यीशु मसीह के करीबी रिश्तेदार लोग, यीशु परिवार वाले लोग विश्वास नहीं कर रहे थे। हम अपने के सदस्यों के बीच में नहीं है तो वो लोग उस चीजों को क्या नहीं करेंगे, समझेंगे नहीं। If you have a revelation and the other person cannot feed, खिला नहीं देगा, उसका रेवलेशन तुम्हें खिलाएगा नहीं। हेलो, इसलिए यीशु मसीह को क्या कर रहे हैं भाइयों, भगा दे रहे हैं। हाँ या ना? दर्शन प्राप्त लोग दर्शन ना प्राप्त वाले लोगों से क्या हो रहे हैं? पीड़ित हो रहे हैं, धक्का खा रहे हैं। हाँ या ना? इसीलिए यीशु मसीह अपने भाइयों के साथ आत्मिक चीजों के बारे में वो कभी क्या नहीं करता था, बातचीत नहीं करता था। क्यों? वो आत्मिक थे ही नहीं, तो उनसे क्या फायदा? अब सुअर जहां पे है, सुअर के निकट जाकर सोना दे दोगे तो वो सुअर क्या करेगा? अपने अंगूठे में रगाएगा, नहीं तो उसको सजा के कहीं रखेगा, छुपा के कहीं रखेगा। नहीं, वो कुछ नहीं करेगा। वो क्या करेगा? वो, वो सोचता है वो खाना है, वो सोचेगा वो शिट है, वो टट्टी है, वो क्या करेगा? कुछ लेगा और कुछ करेगा। इसीलिए ना बाइबल कहता है बहुमूल्य चीजें किसी को मत दो, सुअरों को मत दो। जो बहुमूल्य चीज है, बहुमूल्य हिस्सा में उसको क्या करना चाहिए? रखनी चाहिए। इसलिए यीशु मसीह को अप-, उनके भाइयां, उनके नियरेस्ट कजन्स, उनके फैमिली मेंबर्स उसको क्या नहीं करते थे, बहुमूल्य मानते नहीं थे। ये कब? इसलिए वो लोग क्या बोल रहे हैं, तुम यहां पे मत करो, तुम फेमस होना चाहते हो ना, अपने गांव में मत फेमस हो, कहां निकल जाओ। हाँ, इसलिए यीशु मसीह कहे, कहा है कि अपने देश में, अपने गांव में हाँ, आदर नहीं मिलता। क्यों नहीं मिलता? क्योंकि उनको रेवलेशन नहीं है। अगर तुम्हारा रेवलेशन किसी और के साथ मैच नहीं होता, leave that place, leave that chair, leave that plate. तुम्हारा रेवलेशन किसी और के साथ, तुम्हारा आत्मिकता किसी और की आत्मिकता से मिलता नहीं है, टाटा बाय बाय बोल दो। वो फैमिली मेंबर्स होने से क्या, नियरेस्ट कजिन्स होने से, टेल देम गुड बाय। हम लोग सोचते हैं नहीं नहीं वो मेरा रिश्तेदार है, वो मेरा मामा का लड़का है, वो मेरे मामी की लड़की है, वो मेरी छोटी माँ की बेटी है, वो है ये है, सर के ऊपर लेके जाओगे क्या होगा? हेडेक। इसलिए अब्राहम और लोत के बीच में भिन्नता कब आई? अब्राहम और लोत के बीच में भिन्नता नहीं आई। अब्राहम के, अ, घर के, घर में काम करने वाले लोग और लोत के घर में काम करने वाले उनके लोगों के बीच में क्या आई? भिन्नता आई। क्यों बोले नहीं? क्यों भिन्नता आई? अरे परमेश्वर केवल किससे बात करते थे? अब्राहम से बात करते थे। लोत से कभी बात की है? हाँ, बात की है कब? सोदोम गोमोरा को नष्ट, नष्ट कर रहे, करते वक्त। हाँ <laughs> वो नहीं। अरे एक देश को नाश करते वक्त तेरे को, तेरे से परमेश्वर बात करना नहीं बड़ी बात, हर दिन तेरे से परमेश्वर बात करना चाहिए। इसलिए देख, अब्राहम ने देखा कि उन भा-, उनके काम वालों के बीच कुछ समस्याएँ आ रही हैं। वो समस्या आत्मिक और अनात्मिक व्यक्तियों के बीच में क्या, क्या ला सकती है? एक समस्या ला सकती है। उसने उसको क्या किया, ता-, अच्छी तरीके से समझकर भिन्नता ला दी। बोल दिया बाबू लोत, तू अगर राइट जाता है मैं लेफ्ट, तू अगर परमेश्वर के नहीं सुनता मैं परमेश्वर की सुनता, यू कैन लीव। नहीं तो सीधी बात में बोल दिया गेट लॉस्ट, निकल जा। हेलो, आत्मिक चीज में कोई रिलेशन नहीं। इसलिए ना जब ले इस्राएली लोग मूर्ति पूजा कर रहे थे, मूर्ति पूजा करते वक्त मूसा आकर पूछा परमेश्वर के लिए जो कोई है वो लोग सब एक साइड आ जाओ। तुरंत कौन आ गया? लेवियागण सब आ गए। लेविया ने क्या किया? मूसा की बात को सुनकर परमेश्वर की व्यवस्था की पूर्णकाई के हिसाब से मूसा जो बोला उसको वो लोग सुना। भाई देखा नहीं, बहन देखा नहीं, सबको क्या किया? छुरा लेकर मार दिया। उस दिन कम से कम 3000 लोगों की क्या हो गई? मौत हो गई। क्यों? It's a matter of revelation.
It's a matter of knowing God. तुम अगर परमेश्वर को जानते हो, परमेश्वर को ना जानने वाले व्यक्ति अगर तेरे घर में सदस्य बनकर, तेरे खून के रिश्तेदार बन के हैं, don't listen them, don't entertain them, उनको एंटरटेन मत करो। ऐसे लोगों के साथ मिलो जो तुम्हें आत्मिकता से क्या कर सकती है, बढ़ोतरी दे सकते हैं। इसलिए यहाँ पे बताने वाले अनुभव, यीशु अपने भाइयों को क्या नहीं करते, उतना खातिरदारी नहीं करते थे। क्यों? क्योंकि they never had an intention of being, being under the revelation of God. परमेश्वर के रेवलेशन में आने के लिए वो चाहते ही नहीं थे। इसीलिए बीच बीच में बाइबल कहती है, यीशु मसीह के भाई और माता यीशु से मिलने के लिए जब आए, यीशु ने क्या कहा? I don't have a time, मेरा टाइम नहीं है। यीशु ने उनको मुंह पर बोल दिया कि जो मेरे वचनों को सुनता, जो मेरी आत्मिक चीजों के बारे में गहराई ले, गहराई से चिंतित करता, वो मेरे भाई हैं, वो मेरे सदस्य हैं, वो मेरे परिवार हैं। हो सकता है ये मेरे कजिन्स और ब्रदर्स हो सकते हैं, फैमिली मेंबर्स हो सकते हैं, I don't care. Spirituality is spiritual, आत्मिकता आत्मिकता है। आत्मिकता और शारीरिकता दोनों को मिलाओ मत। इसलिए यीशु मसीह कहते हैं क्या, पुरानी द्राक्षरस, old wine should not be added into new one. क्या होगा? फट जाएगा, केमिकल रिएक्शन होगा। जिस चीज को परमेश्वर सेपरेट किए हैं उसको हम अगर यूनाइट करेंगे वो क्या होगा? फट जाएगा। वही है ना, एक विश्वासी एक अविश्वासी को शादी करने से क्या होगा? फटेगा, फैमिली फटेगा, टूटेगा family. It's a normal concept. कलीसिया के साथ डिस्कस करके ही शादियां करनी चाहिए। कलीसिया के साथ बिना डिस्कस किए लाइन मारकर शादी किए, प्रेम कर कर शादी किए, क्या होगा? What will happen? Split होंगे। वो कॉमन सेंस है। इसमें परमेश्वर को दोषारोपण दे के कोई फायदा नहीं। परमेश्वर तेरी इच्छा थी, तेरी मकसद थी बोल के कोई फायदा नहीं। वो अपनी इच्छा पसंद थी। इसलिए मेरे बोलने का मतलब, रिलेशन कोई भी हो सकता है, मगर आत्मिक चीज में जब आत्मा है, आत, हमारे हाथ में है, आत्मिक चीजों के बारे में ही हमें क्या करनी चाहिए? कॉन्शियस होनी चाहिए। We have to target only about spiritual things rather than being, rather than things which are unspiritual. Leave it off, छोड़ दो उसको, वो एरिया कोई छोड़ दो। यूसुफ अपने भाइयों से अलग क्यों था?
याकूब का बेटा यूसुफ बाकी, बाकी भाइयों से अलग क्यों था? Because he had a revelation from God. परमेश्वर को, परमेश्वर से उसके अंदर वो एक रेवलेशन थी। वो क्या देखता था? सपने देखता था। बाकी भाइयाँ सब सोते वक्त सोते ही थे, मगर ये सोते वक्त क्या देखता था? दर, क्या देखता था? दर्शन। Wow, what a man of God. कैसे परमेश्वर का बेटा है देखो। अविश्वासी सोता है तो उसको कुछ दिखाई नहीं देता है, मगर विश्वासी सोता है तो उसको कुछ दर्शन है देखने के लिए। क्यों? वो परमेश्वर से चलता हुआ व्यक्ति है, परमेश्वर के रेवलेशन पाया हुआ व्यक्ति है। इसीलिए यूसुफ अपने जीवन की चर्या में जहाँ खाई भी गया ठोकर ही खाया, मगर परमेश्वर को छोड़ा नहीं। It's a matter of revelation, it's a matter of spirituality, आत्मिकता। अगर यही चीज रूबेन के जीवन में होता तो बोले नहीं, यूसुफ का जीवन का वही परिस्थिति यूसुफ को ना आकर किसको आता? रूबेन को आता तो क्या होता? हेलो, क्या होता? यहूदा को आता क्या होता? बाकी भाइयों को आता क्या होता? इसलिए हमें मालूम करना चाहिए भाईचारा में जब हम परमेश्वर के साथ आते हैं, संगति में आते हैं, परमेश्वर के सन्निधि में आते हैं, तो परमेश्वर रेवलेशन के बारे में सोचता है, स्पिरिचुअलिटी के बारे में सोचता है, आत्मिकता, पवित्रता। इसीलिए यूसुफ परमेश्वर के साथ वाली रिश्ता को उसने क्या नहीं किया, छोड़ा नहीं। क्यों? उसको मालूम है वो उसमें परमेश्वर रिवील्ड है। इसीलिए यूसुफ अपने भाइयों के साथ मिलता नहीं था। अब्राहम अपने भाई के साथ रिश्ता काटने की कोशिश ही नहीं किया। हाँ, उसके भाई को बचाने की कोशिश किया, उसके भाई को क्या किया, उसके भाई के लिए प्रार्थना किया, उसको भाई को क्या किया, उसके भाई के लिए जो कुछ करना था सब कुछ उसने किया, मगर स्पिरिचुअल एंटिटी में, स्पिरिचुअल आत्मिक चीजों में उसमें उसने कॉन्सेंट्रेट नहीं किया। अब्राहम ने बोला गुड बाय मैन, चलो हम गुड बाय ले लेते हैं। इसलिए मेरे बोलने का मतलब, we can not share a table with a unspiritual man. अनात्मिक व्यक्ति के साथ हम अपना टेबल बांट नहीं सकते, आत्मिक व्यक्ति के साथ बांट सकते तो कुछ मिलने के लिए। इसीलिए यीशु मसीह अपने भाइयों के साथ क्या नहीं थे, उतना इन्वॉल्व नहीं थे। हाँ या ना? प्रेरितों का किताब एक का चौदह पढ़ के देख सक-, देखते हैं। The book of Acts chapter 1 verse 14।
देखे ना, ये लोग अभी रेवलेशन पाए कब? यीशु मसीह की मौत के बाद, यीशु मसीह के पुनरुत्थान के बाद, तब उनके अंदर यीशु मसीह की व्यक्तता पता आई। What was the purpose of Jesus Christ, what was the revealing reality of Jesus Christ? यीशु मसीह की सच्चाई क्या है, यीशु मसीह की मकसद क्या क्या है, यीशु मसीह किस उद्देश्य से आए, यीशु मसीह कौन है, यीशु मसीह के व्यक्तित्व क्या है, यीशु मसीह की प्रभुता क्या है, यीशु मसीह में जो क्या है उस चीज के गहराई कब मालूम की है? यीशु मसीह के मौत के बाद, यीशु मसीह के क्या स्वर्ग आरोहण के बाद। इसलिए प्रेरितों का किताब दूसरी अध्याय में ये लोग भी कलीसिया के साथ क्या थे, मिलकर थे। They were also a part of the church. They, they became the brother of the church. They became the member of church. कलीसिया के सदस्य बन गए, कलीसिया के भाईचारे में वो लोग भी इन्वॉल्व हो गए। हेलो, अगर आज के जमाने में, आज के कलीसिया में यीशु मसीह के माँ, यीशु मसीह के भाई, यीशु मसीह के कजिन आते हैं तो कैसा, कैसा रहेगा परिस्थिति? स्पेशल चेयर, बाकी सबको नीचे बिठाएँगे, इनको चेयर। हालेलुया बोले नहीं। उनका नाम है ओह पोस्टर फ्लैक्स, यीशु मसीह की मां, यीशु मसीह की बहन हमारी कलीसिया में उद्धारी पाए, हमारी कलीसिया में बपतिस्मा पाए, हम उनको मन परिवर्तन में लेके आए। हेलो हेलो, वो कलीसिया में कोई भी उनको खातिर भी नहीं किया, उनको कलीसिया के सदस्य के हिसाब से ही उनको क्या किया, एक्सेप्ट कर दिया। इसीलिए आज बहुत सारे कलीसिया हैं वो यीशु मसीह से भी ज्यादा अधिक किसको, यीशु मसीह के मां और पापा को ज्यादा अधिक क्या करते हैं, फोकस करते हैं। वाई? क्यों? क्योंकि उन्होंने यीशु मसीह को जन्म दिया। अरे यीशु मसीह का जन्म उन्होंने नहीं दिया, यीशु मसीह का जन्म पवित्र आत्मा के द्वारा हुआ। परमेश्वर की अत्युन्नत परमेश्वर की शक्ति उसके ऊपर काम किया। मगर मरिया को परमेश्वर ने क्या किया, जस्ट एक टूल के हिसाब से, एक मटकी के हिसाब से, मटकी में जैसा पानी भरते हैं वैसे ही यूज किया। नहीं तो एक नारियल में जैसा पानी रखा गया, नारियल, नारियल में खु-, ज-, नारियल के कवर के अंदर जैसा नारियल रखा गया, नारियल मिलने के बाद, नारियल के पानी मिलने के बाद वो कवर फेंक देते हैं। वही सिस्टम था मरियम और यूसुफ का। That's all.
यीशु मसीह को जन्म देने के बाद मरियम ने क्या बच्चे पैदा है ना, तो और तो, और, तो वो कैसे वर्जिन बनी? बच्चे पैदा होने के बाद कोई भी वर्जिन नहीं रहता, मगर यीशु मसीह को जन्म करते वक्त उसकी वर्जिनिटी क्या नहीं हुई? नष्ट नहीं हुई, कन्याकत्व नष्ट नहीं हुआ। क्यों? पवित्र आत्मा के द्वारा, पवित्र आत्मा की श्रेष्ठता के द्वारा वो बच्चा पैदा, पैदा हो रहा है, इसलिए उसकी शरीर में कुछ बदलावट नहीं हुई। उस तरीके मरियम के अंदर परमेश्वर उसके बॉडी को प्रिपेयर करके रखे। इसलिए मरिया, मरियम, मरियम श्रेष्ठ नहीं है, यीशु मसीह श्रेष्ठ है। वो कब यीशु मसीह को, यीशु मसीह के फैमिली मेंबर्स को कब पता चला? यीशु मसीह के मौत के बाद, क्योंकि तब उनको पता चला अरे यीशु मसीह जीने के लिए नहीं मरने के लिए आया। यीशु मसीह आया क्यों? ताकि हमें मर, मर, हमें, हमें मरने वाली स्थिति से बचाने के लिए, हमें नित्य नरक से उद्धारी देने के लिए, हमारे जीवन का किस्सा स्वर्गीय तल पर रखने के लिए, हमें स्वर्गीय पदवी में बिठाने के लिए, परमेश्वर की श्रेष्ठताओं में हमें रखने के लिए यीशु मसीह त्यागी बन रहे हैं। क्यों ना हम उस पर विश्वास करें। और ये लोग भी कलीसिया के क्या बने? सदस्य बन गए। मुझे अद्भुत लगा चीज क्या जानते हो ना, ये लोग कलीसिया के बड़े मेंबर्स भी बने नहीं, प्रेरित भी बने नहीं, वो हिस्सा भी ल-, वो लोग चुनने की कोशिश नहीं किए। वो है आत्मिकता। अरे तेरे सामने कलीसिया के मुखिया बनने की अपॉर्चुनिटी होने पर भी तू चूज नहीं करता तो तू है आत्मिक। किसी और को तू मौका दे रहा है तो तू है आत्मिक। If you give opportunity to somebody else, even if you have the opportunity to sit on the throne, that's spirituality. वो है आत्मिकता। यीशु मसीह के भाई, यीशु मसीह के कजिन्स, यीशु मसीह के माँ, उनको डायरेक्ट यीशु मसीह के साथ रिश्ता है, मगर भी वो लोग कलीसिया के मुखिया और श्रेष्ठ व्यक्ति प्रेरितों बनने की, न-, नहीं तो क-, मुख्य मुख्य व्यक्ति बनने की कोशिश भी नहीं किए, दूसरों को वो अवसर दे। वो है स्पिरिचुअलिटी, वो है भाईचारा। आजकल के ट्रेंड क्या है? कुर्सी पाने के लिए किसी को भी कुचल डालेंगे, हाँ या ना? आजकल की church की इलेक्शन सिस्टम देखो, संस्थाओं की इलेक्शन सिस्टम देखो, किसी को भी पैसा देके क्या करेंगे? खरीदारी करके कुचल डालेंगे। व्हाट, वो लोग क्या कर रहे हैं?
इसलिए हमें सीखना चाहिए, प्रेरितों का किताब एक का चौदह में से सीखना चाहिए। ये लोग कौन? यीशु के कजिन्स, यीशु के ब्रदर्स, यीशु के फैमिली मेंबर्स, वो लोग भी क्या साधारण व्यक्ति के हिसाब दूसरों को मौका दिया क्या बनने के लिए? अधिकार प्राप्त बनने के लिए। हमारे अंदर वो भाईचारा आना चाहिए। We should be such brother, brotherful, brotherhood. प्रेरितों का किताब में कहीं भी देखा है क्या उनके बारे में म-, महतीकरण करके लिखा गया? कहीं लिखा गया है क्या? नहीं। मगर उसके भाइयों ने क्या पुस्तक लिखा? यूदा की पत्रिका, फिर याकूब के पत्री, उन्होंने लिखा है। कब? पवित्र आत्मा से पूर्ण बनकर, नहीं तो पवित्र आत्मा उनको प्रोत्साहन देने पर। इसलिए मेरे बोलने का मतलब, हम स्पिरिचुअल हैं तो हमें क्या करना चाहिए? दूसरों को अवसर देना चाहिए ग्रो करने की। हालेलुया। वो है ब्रदरहुड। खून के रिश्तेदार होने से भी रेवलेशन आने पर फैमिली लाइन नहीं, कुछ नहीं, परमेश्वर ही याद आए। कलीसिया के अंदर आकर कलीसिया परमेश्वर को मत दिखाओ भाईचारा क्या है, परमेश्वर से सीखो भाईचारा क्या है। इसीलिए जो चीज यीशु मसीह ने कुछ साल पहले कही थी, क्या जब उसके मां और भाइयां आए थे, क्या बोला उनको? कौन है मेरे भाई, कौन है मेरे मां, कौन है मेरे पापा? जो मेरे वचनों को सुनकर, मेरे वचनों को समझकर, मेरे वचनों पे वचनों के हिसाब से जीता है, वो है मेरा भाई, वो है मेरी परिवार, वो है मेरा सदस्य। उस चीज को कब ये लोग मालूम किए? यीशु मसीह के मौत के बाद, यीशु मसीह के स्वर्गारोहण पुनरुत्थान के बाद ही उनको वो चीज मालूम पड़ा। अगर हम परमेश्वर के पुनरुत्थान को विश्वास करते हैं, हमारे अंदर भी ऐसी एक ब्रदरहुड आनी चाहिए, ऐसी बदलाव आनी चाहिए। अगर नहीं आई तो अभी तक हम परमेश्वर के पुनरुत्थान का आश्रयवान नहीं हुए, समझे नहीं। We did not even recognize what is the power of resurrection. If you understand the power of resurrection, अगर तुम परमेश्वर के पुनरुत्थान के बारे में तुम समझोगे, तुम क्या करोगे? दूसरों को अवसर दोगे, तुम्हारी बड़प्पन दिखाओगे नहीं, दूसरों को बड़ा होने के अवसर तुम खोल के दोगे। वही चीज यीशु की मां, यीशु की मां, भाइयां, कजिन्स ने क्या किया? कलीसिया के लिए किया। वो है ब्रदरहुड, दैट्स ब्रदर, वो है भाई।
उनको क्वालिफिकेशन होने पर भी वो क्वालिफिकेशन को यूज ना करके किसी और को, अगर आजकल की कलीसिया होता तो क्या होता हिस्सा। Thank God, I thank the Lord, परमेश्वर ऐसा नहीं किए। हमें भी ऐसी रेवलेशन आने की जरूरत है, जानने की जरूरत है। इसलिए गलातियों का किताब पहली अध्याय उसकी 19वां वचन में देखते हैं तो वहां पौलुस एक बात बताते हैं। गलातियों का किताब एक का उन्नीस, देखा ना, याकूब और पतरस को छोड़ के किसी से, फिर एक बार वो वचन पढ़ते हैं, एक का उन्नीस, प्रभु के भाई याकूब को छोड़ प्रेरितों में से किसी से ना। अभी उसकी अठारह वचन पढ़ो। पतरस से भेंट करने के लिए, केफा मतलब पतरस, हाँ, पतरस से भेंट करने के लिए यरूशलेम गया, उसके पास पंद्रह दिन तक रहा। उसके बाद प्रभु के भाई याकूब को छोड़, हाँ देखो पौलुस उद्धारी पाने के बाद, पवित्र आत्मा पाने के बाद किसके निकट आए? केफा पतरस के निकट आए। क्या? चेला बनने के लिए, सीखने के लिए। कितना दिन रुका? पंद्रह दिन रुका। और यीशु मसीह के विवरण, यीशु मसीह के साथ वाली जो जो परिस्थितियां, सब कुछ के विवरण उनके, उनके अंदर से वो क्या किया? सीखना शुरू किया। तब बाकी भाई, बाकी, बाकी प्रेरित सब कहां पे थे? सेवकाई के मकसद में दूसरी दूसरी जगहों पे चली गए। खाली पतरस ही उस कलीसिया में था तब। तो याकूब उस कलीसिया का कौन था? बोले नहीं। तो याकूब जो यीशु मसीह के brother, cousin, nearest blood relative, वो उस कलीसिया के कौन थे? प्रेरित थे? बोले नहीं। मुखिया थे? कौन थे? एक साधारण स-, सदस्य। क्यों इसको अधिकार नहीं है क्या? योग्यता नहीं है क्या?
इसीलिए पौलुस कहता है मैंने किससे मिला? याकूब से मिला, पतरस से मिला। पतरस से मैंने बहुत कुछ सीखा, याकूब को भी मिलकर मैंने क्या किया? बहुत कुछ सीखा। क्यों? अरे याकूब को देखने से ही पता चल रहा है सीखने लायक बहुत कुछ है। इसलिए पतरस गलातियों का किताब में वो वर्णन करके बताता है, there is something to learn from the brothers of Jesus. यीशु मसीह के रिश्तेदारों में से, भाइयों में से सीखने के लिए बहुत कुछ है। वो है भाईचारा, वो है कलीसिया की सदस्य की नामीकरण का श्रेष्ठता। हेलो, बाकी का कलीसिया में कोई प्रेरित है ही नहीं, कलीसिया के मुखिया एल्डर्स भी कोई है ही नहीं, तो ये एल्डर नहीं बन सकता क्या? याकूब बन सकता है, बन सकता था, मगर वो अपॉर्चुनिटी भी उसने क्या नहीं किया, लेने की कोशिश नहीं की। वो है भाईचारा। अरे किसी को कुचल डालने की है नहीं भाईचारा, किसी को बढ़ाने की कोशिश करना वो है भाईचारा। किसी को अवसर देना आत्मिकता में बढ़ने की, वो है। इसलिए मैं आज परमेश्वर के वचन से बताए गए अनुभव में एक ही चीज मैं फिर से फिर से याद करना चाहता हूं, get revelation from the Lord. परमेश्वर से रेवलेशन पाओ तो ही तुम क्या कर सकते हो, भाईचारा में रुक सकते हो। परमेश्वर से अभिषेक पाओ तो ही तुम भाईचारा में रुक सकते हो। आइए हम आंखें बंद करते हैं, परमेश्वर के सन्निधि में समर्पण करते हैं, प्रार्थना करते हैं। स्वर्गीय पिता परमेश्वर, आज सुबह के समय तेरी वचनों से हमने परीक्षा ली, तेरी वचनें हमें बहुत सारी चीजों के बारे में याद दिलाया परमेश्वर, भाईचारा के बारे में याद दिया परमेश्वर। हम कलीसिया के अच्छे भाइयां बनकर जीवन यापन करेंगे, दूसरों को मौका देंगे परमेश्वर आत्मिक तौर पर बढ़ोतरी पाने के लिए, आत्मिक चीजों में गुरुत्व देने के उन देकर उनको बढ़ाने के लिए हम सौभाग्य बनेंगे परमेश्वर। हमें रेवलेशन मिली है, जो रेवलेशन मिली है उस रेवलेशन पाए हुए लोगों के साथ उसको उसे बांटने के लिए हमें तैयार कीजिए बोल के प्रार्थना करता हूँ। हमें भी कलीसिया के मेंबर्स में भाई बनाकर भाईचारा में रखा, इसीलिए धन्यवाद। तेरे अभिषेक से हमें पूर्ण करके चलवा रहा हो, चला, चलवा रहे हो, इसलिए धन्यवाद। आदर और महिमा सब कुछ आपके हाथ में हम सबते हैं, यीशु मसीह के नाम में मांगते हैं, आमीन। हालेलुया।